एजी सुनिए राहुल का टिफिन दे आईए उसके ओफिस में राहुल की मा बोली क्या राहुल आज साथ में टिफिन ने कर नहीं गया आज उसके ओफिस में मेटिंग थी बॉस के साथ सबेरे सबेरे इसलिए बिना टिफिन के ही वो चला गया ठीक है ठीक है मैं दे आता हूँ राहुल के पिता तयार होने के लिए कमरे में चले गए एक दिन पहले मा मेरे दोस्त के पिता जी भी टीचर थे उन्होंने देखो केसे आलिशान बंगला खरीदा है नहीं तो मेरे पापा हम आज भी इस किराय के मकान में रहते हैं राहुल गुस्से से बोला राहुल तुम्हें पता नहीं शायद पर तुम्हारे पापा घर में सबसे बड़े थे इसलिए दो बहन और दो भाईयों की शादी उन्हीं कदमी थी और साथ में तुम्हारी पढ़ाई का खर्चा और तुम्हारी बड़ी बहन की शादी भी तो थी किसने किया ये सब क्या फाइदा है इन सब का उनके भाई बहन अब बंगले में रहते हैं कभी उन्होंने सोचा है कि अपना भाई किराय के मकान में रहता है तो उसके लिए छोटा सा घर खरीत के दे दे ये सुनकर मा की आँखों में आसूं आ गए उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि जन दिया बेटा अपने बाप के बारे में ऐसी बातें कर रहा है फिर मा बुली तुम्हारे पिता ने अपना कर्तव ये निभाया अपने भाई बेहनों से कभी किसी चीज की उमीद नहीं की राहूल पागलों जैसा बूल रहा था अच्छा वो ठीक है पर पिता जी लड़कों की ट्यूशन लेते थे उनसे अगर फीज लेते तो आज पिता जी पैसों की गद्धी पर सोते आज कलके क्लास वाले देखो कैसे इंपोर्टेड गाडियों में घूनते हैं लेकिन तुम्हारे पिता के कुछ उसूल थे ग्यान बाटने के पैसे नहीं लेने के इसलिए तो उन्हें धेर सारे पुरसकार भी मिले पता भी है तुम्हें ये सुनते ही राहूल जोर से चिलाया क्या फाइदा इन पुरसकारों का क्या उनसे हमारा मकान बनेगा पड़े हैं धूल खाते उसकबाड खाने में कोई नहीं पूछता है उनको तब ही दर्वाजे की बेल बच्टी है पिता जी ने अपनी बातें तो सुन नहीं ली न इस डर से राहूल का चहरा उतर गया लेकिन पिता जी किसी से बात किये बिना ही अपने कमरे में चले गए ये था कल का जगडा और आज मोहनलाल ने साइकल को टिफिन लगाया और कड़ी धूप में राहूल के आफिस पहुच गए कड़ी धूप होने के कारण वो ठक गए थे आफिस पहुचने पर उनको सिक्यूरिटी गाड ने रोका राहूल सर को टिफिन देना था क्या मैं अंदर जा सकता हूँ मोहनलाल ने पूछा अभी नहीं दे सकते वो बास के साथ मीटिंग में है जब मीटिंग खत्म होगी तब दे देना चलो यहां से अटो बास तुम्हें देखना नहीं चाहिए अगर बास को दिख गए तो मेरी हालत खराब हो जाएगी चलो जाओ उधर गाड बुला मोहनलाल कुछी दूरी पर धूप में खड़े रहे मीटिंग एक घंटे से उपर तक चली उनके पैर में दर्ध होने लगा तब यह ओफिस के केबिन का दर्वाजा खुलने की आवाज आई बास के पीछे पीछे राहूल भी आया धूप में खड़े हुए पिताजी को देखकर वो मचला आया चलते चलते बास की नजर मोहनलाल पर पड़ गई गाडी में बैठने की बजाए वो वहीं खड़े रहे वो सामने धूप में कौन खड़ा है उन्होंने गाड से पूछा अपने राहूल साहब के पिता है अटिफिन देने आये थे गाड डरते हुए बुला बुला उन्हे राहूल गबरा गया उसके पसी ने छूड़ गए उसे अपने पिता पर बहुत गुस्सा आया गाड के बुलावे पर मोहनलाल अंदर आये बॉस उनकी पास गए और बुले आप मोहनलाल सर है ना सरकारी स्कूल में आपकी टीचर थे ना हाँ पर आप कैसे पहचानते हैं मुझे कुछ समझने से पहले ही बॉस ने मोहनलाल के पैर चुए राहूल और सब लोग ये देखकर हक्का बक्का रह गए सर मैं विजय आपका स्टूडन था आप मुझे पढ़ाने के लिए घर आते थे हाँ हाँ याद आया बाप रे तुम तो बहुत ही बड़े हो गए हो विजय मुस्कुराया और बुला सर आप यहाँ धूप में क्या कर रहे हैं चलिए अंदर बैठते हैं बहुत सरी बातें करनी हैं आपसे सिक्योरिटे तुमने ने अंदर क्यों नहीं बिठाया सिक्योरिटे ने शर्म के मारे गर्दन नीचे कर दी और बुला सौरी सर गलती हो गई इस पर मुहनलाल बुले इसमें इसकी कोई गलती नहीं है आपको डिस्टब ना हो इसलिए मैं ही बाहर खड़ा हुआ था ओके ओके विजय ने मुहनलाल का हाथ थामा और उनको अपने कैबिन ले गिया बैठिये सर अपने कुरसी की तरफ उंगली करते हुए विजय बुला नहीं नहीं ये कुरसी तो तुभारी है मुहनलाल हिचके चाहट से बोले सर आपकी वज़े से ही तो ये कुरसी मुझे मिली है इसलिए इस पर सबसे पहले आपका हग बनता है विजय ने जबरदस्ती मुहनलाल को अपनी कुरसी पर बढ़ाया शायद आपको पता नहीं लेकिन अगर सर नहीं होते तो आज ये कंपनी नहीं होती और मैं अपने पिता के साथ उनकी दुकान में बैठा रहता विजा ने अपने साथीयों से कहा राहूल और मैनेजर आश्चेरे से देखते ही रहे गए स्कूल के टाइम मैं एक एवरेज स्टूडन था मुझे पढ़ाई में दिल्चस्पी नहीं थी माक्स कमा रहे थे इसलिए मेरी मा मुझे सर के पास उनके घर ले गई और ट्यूशन लेने के लिए कहा पर सर के घर पर जगा नहीं थी इसलिए वो हमारे घर आकर मुझे पढ़ाने लगे लेकिन सर ने कभी फीज नहीं ली सर के पढ़ाने के तरीके से फिर धीरे धीरे मुझे पढ़ाई में रूची आने लगी और मैंने दसवी में दूसरा नमबर लाया ये देख कर तो मैं हब मामें उड़ने लगा, माई गुडनेस, पर सर ने कभी आपसे फीज नहीं ली, मैनेजर ने पूछा, मैं मा के साथ मिठाई लेके सर के घर गया, मा ने पचास हजार का चेक सर को दिया, लेकिन उन्होंने वो नहीं लिया, तब सर ने एक बात कही थी, जो आज भी मुझे याद सर ने कहा था, मैंने कुछ नहीं किया, आपका बेटा ही होशियार था, मैंने सिर्फ उसे रास्ता दिखाया है, और मैं ग्यान बेचता नहीं हूँ, दान करता हूँ, फिर मैंने ट्वेल्ट करने के बाद MS किया, और अमेरिका जाकर पढ़ाई की, और वापस आने के बाद य बना दिया सर आपको सच में दिल से प्रणाम मोहनलाल की आँखों में आँसु आ गए ये सच में कमाल की बात है बाहर दुनिया में पढ़ाई का बाजार चल रहा है और इन्होंने बिना फीज लिए पढ़ाया मान गए सर आपको ऐसे लोग उसूल के पक्ये होते हैं इन्हें पैसों की और पुरसकार की भी चाहा नहीं थी इन्हें तो बस अपने स्टूडन का भला हो यही दिन राद सोचते थे सही कहा सर आपने ऐसे लोग तो दुनिया में बहुत ही कम होते हैं सर क्या आज आज आप उसी किराई के मकान में रह रहे हो मोहनलाल की जगा राहुन नही कहा क्या मोहनलाल और राहुल एक ही साथ बोले इतनी बड़ी गुरुदक्षणा मुझे नहीं चाहिए मोहनलाल बोले सर प्लीज ना मत कहिए काम के चकर में मैं अपनी गुरुदक्षणा देना भूल गया था बहुत-bergund शुक्रिया सर शुक्रिया मुझे नहीं अपने पता तो दोस्तों आपसे गुजारिश है कि कभी भी अपने पिता से ये मत पूछिए कि उन्होंने आपके लिए क्या किया और क्या कमाया है जो कुछ कमाना है वो अपने दम पे कमाओ उन्होंने हमें जो पढ़ाई और संसकार दिये हैं वही आपको कमाने में मदद करेंगे धन्यवाद